जय हिंद मेरे प्यारे देशवासियों, मैं हूं आपका दोस्त retired marine commando Praveen Kumar Tewatia और मोटिवेशन स्पीकर। और आज का हमारा जो टॉपिक है दोस्तों वो है Work From Home. जितनी भी IT companies हैं उन्होंने सारा काम Work From Home दे दिया है दोस्तों। और पिछले डेढ़ साल से ये जो चल रहा है कोविड नाइन्टीन का जो पैंडमिक है, उसमें जो भी वर्किंग कल्चर वाले लोग हैं, जो ऑफिस जाके काम करते थे, उनकी बुरी तरह से बैंड बज चुकी है। किस चीज़ की बैंड बज चुकी है? सबसे पहले मैं बात करूंगा हेल्थ की, दूसरी बात है डोमेस्टिक वायलेंस की, तीसरा सबसे ज़्यादा केस हुए हैं डाइवोर्स के। उनमें से सबसे जो टॉप में है दोस्तों वो डाइवोर्स केस है बिल गेट्स का। सत्ताईस साल का रिलेशन और एक साल का सिर्फ कोविड पेंडेमिक, जिसमें क्या हुआ, Work From Home हुआ और वो रिलेशन टूट गया। सो हम इसके बारे में बात नहीं करेंगे। जो हमारा पहला टॉपिक है दोस्तों वो है हमारा हेल्थ। और कोविड की वजह से, Work From Home की वजह से क्या-क्या समस्याओं का सामना आम लोगों को, जो ऑफिस गोइंग लोग थे, उनको करना पड़ रहा है, मैं उसके बारे में चर्चा कर रहा हूँ आज। और उसका आपको समाधान भी बताऊंगा कि आप उससे कैसे निकल सकते हैं और अपनी हेल्थ को वापस कैसे ला सकते हैं। दोस्तों पिछले एक साल में करीब करीब हर किसी का दस किलो वज़न बढ़ चुका है, ये गारंटी है। किसी का वज़न घटा नहीं है इस पेंडेमिक में, सबका वज़न बढ़ गया है कम से कम दस किलो, क्योंकि कोई स्पेस ही नहीं है। मुंबई जैसे शहर में जहाँ पर एक बी एच के के बेडरूम सेट में लोग रहते हैं, वहाँ पर कैसे आप ऑफिस बना सकते हैं, वहाँ पर कैसे आप एक सेपरेट रूम में अकेले बैठ के काम कर सकते हैं, क्योंकि घर पे सारे काम होते हैं। आप अकेले एक ही रूम लेके बैठ जाओगे तो सारे आपका जो परिवार है वो आपके ड्राइंग रूम में नहीं बैठ सकता, उसके लिए भी स्पेस चाहिए। और आज ऑफिस का काम क्या हो गया है दोस्तों, अर्ली मॉर्निंग से ही आपको टेंशन शुरू हो जाती है और शाम तक टेंशन टेंशन रहती है, रात में भी आपका काम ख़त्म नहीं होता। अब आप Work for Home कर रहे हैं या Work From Home कर रहे हैं, ये डिसाइड नहीं हो पाया है, क्योंकि अगर आप ऑफिस की टेंशन घर में लाओगे, घर में उससे क्या होगा, उससे टेंशन बढ़ेगी। ऑफिस की जो प्रॉब्लम्स हैं आप ऑफिस में ही सॉल्व कर कर आते थे, लेकिन जो आज ऑफिस की जो प्रॉब्लम है दोस्तों वो घर में आ चुकी है। उसकी वजह से सबसे बड़ी प्रॉब्लम है दोस्तों हेल्थ की, और उसके बाद है डोमेस्टिक वायलेंस, जो कि रुकने का नाम नहीं ले रहा है। आप लैपटॉप पे लेके बैठते हो तो लैपटॉप की जो स्क्रीन है वो दोस्तों आपके कंप्यूटर की स्क्रीन से छोटी होती है और उससे आप एडजस्ट करने में लगे रहते हो, कभी किधर एडजस्ट करोगे, कभी किधर एडजस्ट करोगे।
सो प्लस घर का जो माहौल होता है, घर पे ऑफिस की चेयर नहीं होती हैं, जो वहाँ का फर्नीचर होता है वो फर्नीचर ऑफिस के लिए नहीं बनाया होता। वहाँ की जो लाइटिंग व्यवस्था है घर की, वो ऑफिस की लाइटिंग व्यवस्था से बिल्कुल डिफरेंट होती है। और आप ऑफिस का जैसे ही काम ख़त्म करते हो, सेम टाइम कहीं ना कहीं आपका मोबाइल, किसी का कभी कॉल आ गया, कभी कुछ आ गया, लेकिन जब आप ऑफिस में रहते हैं तो हर चीज़ को आप पहले से पहले ही प्लान कर चुके होते थे कि आज मुझे फ़लाँ काम करना है, इस फाइल पे काम करना है। लेकिन अभी क्या हो रहा है, अभी दिक्कत ही दिक्कत हो रही है। प्लस ऑफिस में आपके पास में इनफ टाइम होता था किसी भी काम को करने के लिए, घर पर वो टाइम आपके पास बिल्कुल भी नहीं होता, क्योंकि आपको घर के भी काम में सहयोग करना पड़ता है, क्योंकि आप घर के एक मेंबर हो अभी। सो इससे आप बच नहीं सकते, कुछ भी छोटा मोटा काम होगा वो आपको दिया ही जाएगा। तो हम बात कर रहे थे दोस्तों नेक पेन की और जो पेट आपका बढ़ गया उसकी, क्योंकि वो जो चेयर है वो डिफरेंट होती है, आपकी जो डेस्क होती है वो टोटल डिफरेंट होती है, घर पे इन सब चीज़ों की कोई व्यवस्था नहीं है। प्लस लाइटिंग आपकी आँखों के ऊपर भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट आ रहा है, क्योंकि प्रॉपर लाइटिंग नहीं होती है। ऑफिस की जो लाइटिंग व्यवस्था है बिल्कुल डिफरेंट होती है। तो मैं कल्चर को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि कल्चर होता कैसे है कि आप ऑफिस में जाते हो तो ऑफिस का अगर हम इस ये हम मैं आपको सर्कल बना के दिखा रहा हूँ कि आपका जो मॉर्निंग साढ़े आठ बजे आप तैयार होकर घर से निकलते हैं तो मैक्सिमम टाइम आप जो टाइम है आपका वो ट्रैफिक में जाता है। काफ़ी टाइम आपका ट्रैफिक में चला जाता है, एक घंटा दो घंटे भी आपको ट्रैफिक में जाना लग जाता है। तो करीब करीब आप ऑफिस पहुंचते हो दस बजे, तो दस बजे में आपका हो जाता है दोस्तों टी या कॉफ़ी ब्रेक। टी या कॉफ़ी ब्रेक होता है, आप जाके चाय पीते हो, फ्रेश होते हो। उसके बाद दोस्तों आपका काम चलता है, ऑफिस का काम शुरू हो जाता है। सो आप उस ऑफिस में काम करते हैं, रिलैक्स फील होकर काम करते हैं, जो भी आपका पेंडिंग वर्क होता है उसको काम खत्म करते हैं। उसके बाद दोस्तों आपका हो जाता है प्रॉपर लंच। आपका लंच हो गया, लंच के बाद दोस्तों फिर आप थोड़ा बहुत काम में लग जाते हो और जो आपका बचा हुआ काम है उसको आप वर्क कह दें, आपका काम जो बचा हुआ तो रहता है उसको आप यहाँ पे ख़त्म कर लेते हो। जैसे ही दोस्तों आप लंच के बाद का काम ख़त्म करते हो, लंच के बाद आप एक या डेढ़ बजे दो बजे लंच करते हो, उसके बाद जो पीरियड बचता है चार से पाँच बजे का, उसमें आप दबा के जितना काम बचा हुआ रहता है उसको आप ख़त्म करते हो और सेम टाइम फिर आप टी या कॉफ़ी इसके लिए आप निकल जाते हो। इसके बीच में दोस्तों जैसे ही आपका लंच होता है या टी ब्रेक होते हैं या तो इसमें आप अपने जो दोस्त रहते हैं इनके साथ में डिस्कशन करते हो किसी चीज़ को लेके, आपके चाहे घर की समस्याएं हैं उनको, ऑफिस की समस्याएं हैं उनको, प्लस आप जब रोड पे निकलते हो आप डेवलपमेंट देखते हो, क्योंकि जो ह्यूमन है दोस्तों वो एक सोशल एनिमल है, उसको सोशली रहना बहुत ज़्यादा पसंद है, वो दुनिया से कट ऑफ नहीं रह सकता। ये काम सिर्फ महात्मा और ऋषि लोग ही कर सकते हैं दुनिया से कट ऑफ होने का। एक आम नागरिक जो डेली वर्कर है, उसको पैसे कमाने हैं, उसको घर चलाना है, परिवार चलाना है, बच्चे पालने हैं, बच्चों को सही एजुकेशन देनी है, माँ बाप का ट्रीटमेंट कराना है, खुद की पॉलिसीज़ हैं उनका, उनको प्रीमियम देना है, जो ईएमआई है, जो घर का जो लोन लिया है उसको पटाना है, तो उसके लिए दोस्तों ऋषि महात्मा नहीं बन सकता वो। उसके लिए उसको ये सर्कल में पूरा ही होना पड़ेगा, उसको काम करना पड़ेगा, उसको मेहनत करनी पड़ेगी। अगर मैं सही मायनों में बताऊं तो अब क्या हो रहा है, अब हो रहा है दोस्तों इस सर्कल, ये सर्कल जो है ना छोटा नहीं रहा है अभी, ये सर्कल थोड़ा सा अभी बड़ा हो गया है। तो दोस्तों अब आप पूरे दिन क्या करते हो, आप पूरे दिन करते हो वर्क, और इसमें आपकी पूरी ज़िंदगी दोस्तों मैस हो गई है ऐसे बुरी तरह से, आपको कहीं पे किसी चीज़ के लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं बचा है। आप दोस्तों अपनी ज़िंदगी का सिर्फ और सिर्फ एक घंटा एक्सरसाइज कर लीजिए, ब्रीदिंग एक्सरसाइज कर लीजिए, प्राणायाम कर लीजिए, सूर्य नमस्कार कर लीजिए, कोई भी बेहतरीन एक्सरसाइज कर लीजिए जो आपकी कमर में दर्द है, जो आपकी नेक में पेन है, उसके लिए वो दोस्तों प्लस आपका वेट मेंटेन रहे उसके लिए हम लेकर आए हैं दोस्तों अपना इंडियन कोर रनर एक ग्रुप, जिसके माध्यम से हम आपको ऑनलाइन ट्रेनिंग घर पर दे रहे हैं। आप इस नंबर पे कॉल कीजिए और अपना ट्रेनिंग प्रोग्राम लीजिए और हमारे साथ में जुड़ जाइए अपने हेल्थ के लिए और अपनी डेली की जो जीवन की दिनचर्या है उसको सही और बेहतर बनाने के लिए। Six two six zero six zero seven three five six online exercise के लिए हमारे साथ जुड़ जाइए दोस्तों। और जो हमारा वर्क कल्चर होता है दोस्तों, ऑफिस में हम लोग शाम तक बैठे रहते हैं क्योंकि जब तक बॉस नहीं जाता है तब तक हम लोग वहाँ से नहीं हिलते हैं। दिखना चाहिए बॉस को कि हम काम कर रहे हैं, चाहे हम करें या ना करें, लेकिन वो टी कॉफ़ी वाला जो हमारा प्लान रहता है कि भैया चाय पीते रहो और ऑफिस में काम करते रहो। अब आपको घर पे अगर आप Work From Home कर रहे हैं तो चाय भी आपको खुद बनानी पड़ती है, आपको बनी बनाई नहीं मिलती है। ऑफिस में आपको बनी बनी चाय मिलती है, कॉफ़ी मिल जाती है, स्नैक्स आपको मिल जाते हैं, सैंडविच मिल जाते हैं, सब कुछ बना हुआ मिलता है आपको, आपको बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन घर पे आपको लंच भी बनाना पड़ता है, आपको डिनर भी बनाना पड़ता है, बच्चों को पढ़ाना भी पड़ता है। तो इतने सारे वर्कलोड आपके सर के ऊपर आ रहे हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो नुकसान हो रहा है दोस्तों वो हो रहा है दोस्तों आपकी हेल्थ का। दोस्तों अपनी हेल्थ का ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें। और ये वीडियो मेरी कैसी लगी, लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट्स करके दोस्तों ज़रूर बताएं। इसी के साथ दोस्तों जय हिंद, जय भारत।